समुद्र की गहराई में मौझूद द्वार्का नगरी के रहश्य नमबर एक द्वार्का छेतर में एक खोच के दोरान समुद्र की गहराई में एक परवत मिला दोस्तों ये कोई साधारन परवत नहीं बलकि समुद्र मन्थन के समय इस्तेमाल हुए शिकर का हिस्सा था नमबर दो, 1963 में आर्केयोलोजी विभाग को समुद्र के 80 फिट नीचे 1000 साल पुराने बरतन और सिक्के मिले कहा जाता है कि इसी सिक्के को दिखाने के बाद द्वारका में प्रवेश किया जा सकता था नमबर 3, 1983 में फिर से एक टीम ने समुद्र की गहराई में जाकर जब रेत की मोटी लेयर को हटाया तो वहां भगवान कृष्ण के मंदिर के साथ साथ एक पूरा नगर उभर कर सामने आ गया ये नगर कोई और नहीं बलकि भगवान कृष्ण की द्वारका नगरी थी नमबर 4, द्वारका नगरी में पांडों के पांच रह्ष्य में कोई हैं यहाँ पर चौकाने वाली बात ये है कि यहाँ चारों और समुद्र का पानी खारा है लेकिन सिर्फ इन पांच कोऊं में मिठा पानी मौजूद है